वही रोज का खाना खा के हो गए हो बोर। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ अलग हटके स्पेशल, एकदम अलग सी नई रेसिपी है। तो अगर आप वही खाना रोटी सब्जी खा खा के हो गए हो बोर तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनने वाला है। इसको आप चाट भी बना के खा सकते हो, जिस तरह से मैं इसको गार्निश कर रही हूँ। तो एक रेसिपी दो तरह की खाए जाने वाली है। तो सबसे पहले तो एक पतीले में एक कटोरी मसूर दाल, एक कटोरी मूंग दाल, एक कटोरी बिना छिलके वाली उड़द दाल और थोड़ी सी लिए मैंने चना दाल। चार दालों को अच्छे से धो के उबाल लेना है। अब जितने में अपनी दाल उबलती है उतने में आटा गूंद लेते हैं। तो यहाँ लिया मैंने दो चम्मच, बड़े चम्मच से दो चम्मच आटा, आधा चम्मच सूजी और एक चम्मच मैदा। सूजी मैंने आधा चम्मच इसलिए लिए क्योंकि सूजी सिर्फ हमें इतनी डालनी है कि जिससे उससे थोड़ा सा कड़क बना जाए। और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा जीरा, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। और ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा मोइन के लिए तेल, जिससे हमारी पापड़ी बहुत ही कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। अब इसको अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आटे की तरह गूंद लेना है। थोड़ा वीडियो को मैंने स्किप कर दिया है ताकि वीडियो लंबा नहीं हो। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका आटा गूंद लेना है। बहुत ही आसानी से झटपट गूंदने में आ जाता है इसका आटा, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। तो बिल्कुल ही हटके ये है ये रेसिपी। यूट्यूब पे किसी ने बताई नहीं बताई ये मुझे पता नहीं है, लेकिन मेरे ही इसे दिमाग में आई तो मैंने सोचा चलो आज इस रेसिपी को ट्राई करते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आटा गूंद लेना है और इसको पाँच मिनट के लिए एक तरफ रेस्ट के लिए रख देते हैं।
इधर अपनी दाल भी उबल गई है। तो ये देखिए दाल भी अच्छे से उबल गई है। अब हम बनाएँगे, इसमें तड़का लगाएँगे। तो इधर से एक पैन ले लेना है, उसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना है। तो थोड़ा इंतज़ार करते हैं जब तक अपना ऑयल गर्म नहीं हो जाता है। यहाँ हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, एक बटा चार चम्मच हींग पाउडर। अगर आपके पास कड़ी पत्ता हो तो वो भी यहाँ ट्राई कर सकते हो। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर। और थोड़ी देर इसे चलाते हुए इनको भुनेंगे। तो ये देखिए, प्याज का अच्छा सुनहरा कलर होने लग गया है। अब इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। वैसे दाल तो नॉर्मली जो घर में बनती है, वही बना लेनी है। अब इसमें डालेंगे मसाले, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और स्वादानुसार नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देनी है और थोड़ा सा इसमें लगभग एक कटोरी इतना पानी ऐड करेंगे, जिससे हमारी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया बन जाएगी और मसाला हमारा चिपकेगा भी नहीं। तो यहाँ लिया है मैंने एक कटोरी पानी, इसको इसमें डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ी देर के लिए इसको ऐसा ही छोड़ देंगे। तो थोड़ी देर बाद आप देख सकते हो ये हमारी ग्रेवी इस तरह से बन के तैयार हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे हम दाल जो हमने उबाल के तैयार करी थी।
और थोड़ा सा इसमें डालेंगे पानी, क्योंकि ऐसे तो दाल बहुत ही गाढ़ी लग रही है तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे अच्छे से मिक्स करके और लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसको कवर कर देंगे। जब तक इसमें अच्छा उबाल नहीं आ जाता है, तब तक इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो ये देखिए, हमारे दाल में इस तरह से उबाल भी आ चुका है और दाल का कलर कितना बढ़िया आया है। तो ये हमारी दाल बनके तैयार हो चुकी है। अब इसमें थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। ये हमारी मिक्स दाल बनके तैयार हो चुकी है। अब हम बनाते हैं इधर पापड़ी। तो ये पाँच मिनट बाद देखिए हमारा आटा इस तरह से मुलायम हो चुका है। अब इसके छोटे छोटे से पेड़े बना लेने हैं। जैसा हम रोटी बनाते हैं ऐसा नहीं बनाना है छोटे छोटे बनाना है, क्योंकि इसके पपड़े पत, बिल्कुल पतले पतले पापड़ की तरह बनाएँगे। तो इस तरह से छोटे छोटे से पेड़े बना लेने हैं। तो सारे आटे के मैंने यहाँ पेड़े बना लिए हैं। अब इनको एक चकले पे तो मैदे, इसमें मैदे का यूज़ करना है थोड़ा थोड़ा मैदा लगा के बिल्कुल रोटी की तरह बेल लेना है गोले शेप में। जितना हो सके उतना आप इसको पतला कर देना। जितना पतला करेगा अपना पापड़, पापड़ी उतनी बढ़िया कड़क और क्रिस्पी बनेगी। तो इस तरह से बिल्कुल रोटी के शेप में गोल गोल बना देना है। देखिए ये इस तरह से। अब इसमें इस तरह से छेद कर देंगे, जिससे ये पापड़ी हमारी फूलेगी नहीं, वो बिल्कुल पापड़ की तरह क्रिस्पी बनके तैयार होएगी। तो इस तरह पूरी पापड़ी में छेद कर देने हैं। अब इधर हमने तेल चढ़ा दिया था पहले से ही तो हमारा तेल गर्म हो चुका है। इसमें डाल देंगे पापड़ी को और अच्छे से फ्राई करेंगे, एकदम बादामी कलर होने तक। तो इसी तरह उलट पुलट करते हुए दोनों तरफ़ से इसको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए, बिल्कुल पापड़ की तरह बनी है, बिल्कुल भी नहीं फूली है ये, क्योंकि हमने इसमें छेद कर दिए थे और सूजी का भी इस्तेमाल किया है तो उसकी वजह से भी नहीं फूली है।
तो हमारी पापड़ी का सुनहरा कलर हो चुक, होने लग गया है हल्का हल्का सा। ये देखिए, एक साइड में तो हो गया, दूसरी साइड में भी कर लेते हैं। तो दोनों साइड में हमारी पापड़ी इस तरह से सुनहरी हो चुकी है। अब इसको निकाल लेंगे प्लेट में और इसी तरह सारे पेड़ों के पापड़ियाँ बना बना के फ्राई कर लेनी है। तो ये हमारी दाल पापड़ी बनके तैयार हो चुकी है। यही मैंने हरे धनिए की खट्टी चटनी भी ली है, जो कचौरी समोसे में यूज़ की जाती है, जिसकी हम यहाँ चाट की तरह इस्तेमाल करेंगे। तो इस पापड़ी पे इस तरह से डाल देंगे थोड़ा सा सॉस, टमाटर चटनी या मीठी चटनी, और ऊपर से डालेंगे ग्रीन चटनी। ये कचौरी समोसे में जो यूज़ करते हैं वो वाली दोनों चटनियाँ हैं। थोड़ा सा डाल देंगे प्याज, थोड़े से डाल देंगे इसमें नमकीन। तो यह यहाँ हमारी पापड़ी चाट भी बनके तैयार हो चुकी है। नमकीन भी डाल देंगे। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। आगे भी मेरी रेसिपी इसी तरह देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो जैसे दाल के साथ बाटी खाते हैं, वैसे ही इन पापड़ियों को दाल में चूर के खाना बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगेगी। Thanks watching for my video.